साहे बेवी और गैंग्स्टर 3 के सामने बॉक्स ओफिस पर उत्री है हॉलिवड फिल्म मिशन इंपासिबल फॉल आउट फिल्म कितनी धमाकेदार है इसका अंताजा तो फिल्म के क्रिटिक्स रिव्यू से ही लगा सकते हैं फिल्म को क्रिटिक्स की तरब से 4 स्टार मिले हैं जी हाँ फिल्म को धमाकेदार रिस्पॉंस मिल रहा है Mission Impossible Hollywood के hit franchise ही है ये Hollywood film के धमाकेदार action series है जिसने सिव विदेशों में ही नहीं बलकि भारत में भी धूम मचाई है 1996 में इस film का पहला पार्ट आया था जिसके बाद हर 4-6 साल में इस film का sequence आही जाता है Mission Impossible की हर series में Tom Cruise ही इसके hero रहे 56 साल की उम्र में भी film में Tom Cruise ने ऐसे ऐसे stunts किये हैं कि उन्होंने young actors को भी पीछे छोड़ दिया है वहीं इस तरह के action scene तो आप Bollywood में भूली जाओ तबी तो 1996 से लेकर 2018 तक Tom Cruise इस franchise की जान रहे हैं Tom Cruise ने film के अपने सारे stunts खुद ही किये हैं Film के director है Christopher McFurry वो पाचवे पार्ट रोगनेशन को भी direct कर चुके हैं जिसके जबरदस्त तारिफ हुई थी और इस film में भी उनका direction कम्माल का है इस बार film की कहानी रोगनेशन की कहानी को आगे ले जाकर इसे complete करती है Solo Man Lane नाम का एक अपराधी अपने दुश्मन देशों का खात्मा करना चाहता है और वो इसके लिए war करवाना चाहता है इस war को रोपने के लिए Ethan Hunt, Benji और Luther मिलते हैं और फिर शुरू होता है Mission Impossible Fallout इसके अलावा फिल्म में जूलिया और इथन के बीच एमोशनल सीज भी आपको देखने को मिलेंगे वेल अगर आप Hollywood की एक्शन फिल्मों को देखने के शौकीन है तो ये फिल्म सिर्फ आपके लिए ही है